कि अधिक नमश्कार सर इंडिया वर्फ इंटर्वी दिने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद सर जो इश्यू हुआ है इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगा देखिए ऐसा है कि एक सर्दार साब थे सर्दार सरभ जी सिंग अपने लड़के के साथ तेंपू में जा रहे थ पीछे इन्होंने थोड़ी सी रवास करी तो पीछे पुलिस वाले की गाड़ी थी उसके साथ गाड़ी लगी जो पुलिस वाला अंदर बैटा था वो उनके पास गया उनसे बात करने के लिए उसने जैसे उनकी आदफ है वो सर्दार कम से कम सर्दार जी तो बोलना सीखें जब उनकी बात हुई है उदर की ऐसी बात तो वो बाहर निकला तो उसको प्रवो करने के बाद उसने करपान डाली थी उन्होंने करपान हाथ में पकड़ ली कहते हैं अभी आपको मया चखाते हैं और वो वहां पे उनसे पाइंच सो रुपे मांगने गेते जो उसका हफता बनता है और वो सिर्फ उनसे नहीं मानते उस रोड जो उपर जितने भी टेंपू चलते हैं वह उनसे लेते हैं यह बात प्रूव होगी क्योंकि कल रात को वहां पे पुलिस के सामने सबने यह माना है जाव यह वहां से बागया है कम अंदर हम से कम नहीं तो 15 बंदे वहां स बच्चा साथ में था उन्होंने करपान पहनी ओई ती करपान हमें जूंची रखी है अपने से डिफेंस और दूसरे की इज़्जत बचाने के लिए डाली है हम इसका मतलब अपने लिए हैं जब हमारी आन के उपर बनेगी थिन झीज बढ़ गई उन्होंने करपान हाथ मे पकड़ी उनको रोकने की कोशिश की मगर वो आपे से बाहर हो गए मगर लड़ाई सिरफ एक उससे हुई जिसने सिवल ड्रेस डाली था सिवल ड्रेस वाले के साथ जब उन्होंने पीछे से पकड़ा बाकी के सारी पुलिस आके उन्होंने उनके सिर पे मारा मार मार के उनको बुरा हाल कर दिया 16 साल का बेटा था वो अपने टेम्पू में बैठा था उन्होंने अपने बाप को बचाने के लिए टेम्पू आगे करा जिससे पुलिस वाले हट गैं वो जब आगे लेके गया तो दूसरे पुलिस वाले ने अपने रिवॉल्वर निकाल के उसके कान पे लगा दी और उसका जबरतस्ती तरवाजा खोल के उसको बाहर गसीड के उसको भी मारना शुरू करा। उसके बाद जब ये काबू में आगे इन्हों ने उनके सारे के सार बाल को नोचा दड़ी नोची पगड़ी पैरों में उचाली और उसी पगड़ी के साथ जो इन्हों ने उतारी उस आदमी का जिसके सिर से खून निकला उसने अपना खून रोका कही ना कही फिर पगड़ी चूंसी है इनके काम आई हमारी सिरफ एक मांग है कि लड़ाई जगड़ा जो भी है ठीक है जो कारवाई सिख पे करनी है वो कीजिए मगर जो सेंटिमेंट सिखों के हट हुएं उसका कौन बत्वारा करेगा आज की बात नहीं है यह रोज की बात हो रही है कि यह माइनारिटी को टार्गेट किया जाता है और हम टार्गेट हो रहे हैं हमने एक बात अब सीख लिए हमने देश के लिए बहुत कुरबानिया की है और अभी भी कर रहे हैं मगर अब हम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ कोई कॉम्प्रुमाईज नहीं करेंगे अगर हमारे को कोई जी सिंग जी के साथ में खड़ा है उसके कारवाई के हेट जाब हमने पुलिस वालों से बात करी जॉइंट कमिशनर के पास बैड़ के हमने तीन-चार पुलिस वाले जो फोटो में थे उनको अभी सिस्पेंड करवा दिया गया है जो के से वो क्राइम ब्रांश में चला गय जो जॉइंट कमिशनर की सिट मना के करेगी इंटरोगे और जों से बाकी के पुलिस वाले हैं वो सब्जेक्ट टू वरिफिकेशन आफ सरदार सरभजी सिंग जो वो पेचानेंगे वो उनको भी सिस्पेंड किया जाएगा और ये सिस्पेंशन थक बात रुकनी नहीं चाहि है कि जों से रक्षक की अगर भक्षक बन जाएंगे ना आप ना मैं ना ये ना कोई यहां पर सुरक्षत नहीं है हमने आज तक अपने सिर देखें हिंदुस्तान की रक्षा करी है जितने भी खड़ें अगर कोई एक पता दे कि आप जाके गजट खोल के देख लो कितने सिक यहां पर आप कहे दो कि यह वहले बिहाइंड बार्ट हैं जिन्हों नहीं करते हैं और कितने बाक्षियां को पता लाग जाएगा सिक्खों का क्या है हम अभी भी कह रहे हैं कि हम इस देश के अंदर सब के साथ प्रेम करके रहना जाते हैं अपनी केरत करते हैं अपना आपको कोई हक नहीं है इस वाद है हमारे साथ घड़ेया हैं मेले साथ हैं सर्दार अव्तार जिंग यह भी हमारे साथ थारा टाइम रहे हैं आप इनसे भी बात किजिए यह भी आपको बताएंगे कानूनी ज्यादा चीजें यह मेरे से अच्छी जानता है सर ग्रेवंद राले ने जो रिपोर्ट मांगी है उससे आपको क्या एक्सपेक्टिशन है कुछ हुगा अपना वो तो भी क्राइम राज के उसमें चले गया केस्तो पर दिल्ली ने जो परबरता की है न यह एक सिक की बात नहीं करता है आम दिल्ली के नाग्रेकों की बात कर करते हैं और दूसरा कुम्निटी थी वह बात चलेगी सारी पूरे देश में वर्ल्ड में बात चलेगी तो कुम्निटी भी नराज होगी तो अगर पुलिस अगर ठीक ठाक रहती है तो यह देश में जो पलूशन हो रहा है यह जो अपना काम दंग से करें तो मेरा एक हल ऐसी नागरिक सब एक से हैं अगर कोई ऐसी बात हुई थी उसके उपर कनूनी करवाई करते हैं वो कहीं भागनी जाता है गाड़ी का नंबर है सब कुछ है आप दस पुलिस वाले हो रामसी उसको पगड़ सकते हैं इतनी जर बो खड़ा रहता है उसको चुप चुप ले जा सकत जो पुलिस एक हमारा रक्षा करने के लिए बनी हुई है अगर वी बख्षा कर जाती है तो कैसे काम चलेगा देश कैसे नागरी कैसे सुरक्षित रहेंगे आप मिलें उनके परिवार से परिवार की मिलके आया था उनके पादर मुझे मेले थी उन्होंने बताया मिले सार और वह ऐसा नहीं है कि मतलगी अपना वो सेवा बावना अला बंदा भी था और यह कि जब उसके उसने जो से असे एंटिमेंट थे उनको हट किया उसके बाद उसको अप्षब बोले गए जब बच्चा उसके बाप को मार तो को बच्चे में गुसा आया उसके अपना अत्र नावाली का है वो तो नावाली की उपर आप अब ऐसा आता है इतनी जवर्दस तरीके से क्रोध होकर उसके उपर डंडे बरसा रहे हैं कहा का क्नून है क्या बश्ता है इसमें बहुत सारी चीजे आजती है जो हम क्लिप से देखते हैं बहुत सारे देश में बहुत चागा तो दिल्ली की राजदानी में कर ऐसा चल रहा है तो शेमफुल बाद है पुलिस के लिए तो सर क्या जैसे अभी आपने बताया कि उस बच्चे को मारा गया तो उसमें कहीं ना कहीं बिंदू के भी निकलती हुए दिखाए देरी है तो इस तरह से पब्लिक लिए हतियार दि ते अब देखो क्या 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 कॉमन से लगा हो आप कि बच्चे को पर एक से रवाल रतानी आगे उसको तुम बठ मार रहे हो कहां यह अपना क्या पुलिस को यही ट्रेणिक दी जाती है कि लोगों से ऐसे ब्रफबा से बैवार करूम अभी सर तीन लोगों को अस्पेंड क वीडियो में तो काफी ज्यादा लोग दिखाई दे रहे तो पर क्या एक्षिंट लिए रहा है तो पर बाकि के जो है वह इडेंटिफाई पसर जीत ने यह बोला है कि अगर उनकी फोटो वीडियो दिखाई जाएगी तो मैं उनको इंटिफाई का सकता हूं तो अभी बेटर सब्सक्राइण है